Hi friends, boiler operation engineering preparation में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है BOILER मटेरियल। जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि हम आज BOILER के मटेरियल यानी कि एमओसी के बारे में पढ़ेंगे कि हाँ उसका कौन कौन सा मटेरियल यूज़ होता है। जैसे हम मेनली मेन पार्ट्स की बात कर रहे हैं कि हाँ BOILER का जो वाटर बॉल्स होता है या फिर ना सुपर हीटर्स, री हीटर्स, इकोनोमाइज़र और इवन हेडर्स की भी बात करेंगे हम आज में। अगर वो भी पार्ट्स हैं, उनका कनेक्टिंग जो है लाइन्स हैं, जो पाइप्स होती हैं उनको हम हेडर बोलते हैं, तो उनके उनके बारे में भी बात करेंगे हम आज। तो इनका क्या एमओसी है और क्या क्या मटेरियल यूज़ करते हैं, उनके क्या इफेक्ट हैं, साइड इफेक्ट क्या क्या हैं, तो वो सब चीज़ें आज डिस्कस करेंगे। ये हमारे BOE preparation के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ हमारे हर इंटरव्यू में अगर हम इंटरव्यू देने भी जाते हैं तो नो डाउट पूछा ही जाता है, तो एक टफ टॉपिक भी माना जाता है। तो हम इसको कोशिश करेंगे आज सिंपल से सिंपल समझने का और पढ़ने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक BOILER मटेरियल। तो टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले हम कुछ मटेरियल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे। जैसे कि स्ट्रेंथ स्टार्ट करते हैं कि स्ट्रेंथ क्या होता है। Is a strength of a material is ability to withstand an applied load without failure और प्लास्टिक डिफॉर्मेशन। कि हमारे किसी भी अप्लाइड लोड, कोई भी लोड हम आ, किसी मटेरियल के ऊपर अप्लाई करते हैं तो डिफॉर्मेशन या प्लास्टिक फेल डिफॉर्मेशन या फिर फेलियर, फेलियर या फिर प्लास्टिक डिफॉर्मेशन से पहले वो कितना अपने आप को होल्ड कर पाता है, विथस्टैंड कर पाता है, उसको हम स्ट्रेंथ बोलते हैं। Creep resistance which refer to a tendency of a material to slowly deform over a long period of time exposure to high level of stress. यानी कि हम अगर रिपीटेटिंग स्ट्रेस या फिर हाई लेवल ऑफ स्ट्रेस के अंदर रेगुलर हमारा पार्ट्स रनिंग है, पार्ट वर्क कर रहा है, तो क्या होता है कि धीरे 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 ये अपने आप को डिफॉर्म करता है और फेलियर होता है। तो उसको हम क्रीप, उसके साथ अगेंस्ट में जो रेजिस्टेंस करते हैं उसके लिए हम उस, उस फेलियर को प्रिवेंट करने के लिए जो रेजिस्टेंस डेवलप करते हैं उसको हम क्रीप रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो क्रीप फेलियर होता है जो क्या होता है कि एक लिमिट रिपीटेटिंग फोर्स हम अप्लाई करते हैं या फिर एक रिपीटेटिंग हैवी स्ट्रेस के अंदर कोई भी इक्विपमेंट वर्क करता है तो क्रीप फेलियर होता है। तो नॉर्मली अगर हम जैसे बात करें कि हाँ रोटेटिंग शाफ्ट या फिर इनकी बात करें तो उनके टेन थाउजेंड आवर्स या फिर उनसे ज़्यादा का हम मानते हैं कि हाँ एक लिमिट होती है उनकी, उनके बाद उसके बाद चांसेस होते हैं कि हाँ ये फेलियर हो जाएंगे। तो वो उस क्रीप फेलियर के अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस डेवलप होता है उसको हम क्रीप रेजिस्टेंस बोलते हैं। हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि हाँ हाई टेम्परेचर पे अपने आप को विथस्टैंड विथस्टैंड कर पाए, यानी कि जो हाई टेम्परेचर पे क्या होता है कि हाँ मेटल जो है मेल्ट करने लगता है, तो उसके अगेंस्ट जो रेजिस्टेंस डेवलप होता है उसको हम हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस बोलते हैं।
इलोंगेशन, किसी भी मटेरियल का जो होता है कि हाँ जो डिफॉर्मेशन होता है या फिर can be bend, stretch और कंप्रेस बिफोर it rupture, यानी कि वो टूटने के पहले कितना उसके अंदर स्ट्रेच हुआ, कितना कंप्रेस हुआ अगर हम कंप्रेस कर रहे हैं तो, या फिर कितना बेंड हुआ अगर हम बेंड कर रहे हैं तो, तो उस फेलियर से पहले जितना भी हुआ उसको हम इलोंगेशन बोलते हैं। Hardness is a measure of the resistance to localize plastic deformation induced by either mechanical indentation और एब्रेशन। तो हम एक लोकलाइज यानी कि हम किसी एक जगह पे मैकेनिकल फोर्स के द्वारा किसी भी मटेरियल में कितना वो लोकलाइज फोर्स डेवलप होने के बाद कितना वो अपने आप को होल्ड कर पाता है, अपने आप को प्लास्टिक डिफॉर्मेशन या फेलियर होने से पहले या फिर प्लास्टिक डिफॉर्मेशन होने से पहले होने पर उसके पहले कितना अपने आप को होल्ड करता है, उसको हम हार्डनेस बोलते हैं। तो एब्रेशन या फिर हम किसी चीज़ से उसको घिस रहे हैं उसके अगेंस्ट में, या फिर एक लोकलाइज्ड फोर्स या फिर कोई मैकेनिकल इंडेंशन करते हैं कि हाँ किसी से हम उसको पिंच करते हैं। तो हमने अपने इंजीनियरिंग में भी पढ़ा होगा क्या मतलब पॉलिटेक्निक या इंजीनियरिंग में पढ़ा होगा कि हम जो मेजरमेंट करते हैं brilliant hardness number B H N का जो हम करते हैं वो यही हार्डनेस है, तो उसमें हम हार्डनेस मेजर करते हैं। Forgeability, the degree of deformation that can be carried out without failure. तो किसी भी मटेरियल का डिफॉर्मेशन फेलियर के बगैर अपने आप को होल्ड करना उसको फोर्जेबिलिटी बोलते हैं। The degree of deformation that can be carried out without failure. तो हमारा फेलियर से पहले जितना भी डिफॉर्मेशन होता है फोर्जिंग में उसको हम फोर्जिबिलिटी करते हैं। कोरोजन रेजिस्टेंस, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं कि prevent environmental deterioration by chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन। तो जो हमारा कोरोजन होता है केमिकल और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन के द्वारा होता है, तो उसके अगेंस्ट में जो हम रेजिस्टेंस डेवलप करते हैं उसको हम कोरोजन रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो हम क्या करते हैं कि ये जो रेजिस्टेंस की बात आ रही है, बार बार रेजिस्टेंस आ रहा है, ये क्या होता है कि जब हम आयरन में वेरियस टाइप ऑफ एलॉइंग करते हैं, मिक्स करते हैं एलिमेंट्स को, तो क्या होता है कि उन उनके अंदर ये सब प्रॉपर्टीज़ डेवलप होती हैं। तो यही सब प्रॉपर्टीज़ डेवलप करके हम अपने आप को, अपने BOILER के मटेरियल्स को डेवलप करते हैं, या फिर कहीं भी हमारा जो स्पेशल मटेरियल यूज़ होता है, कहीं भी होता है मटेरियल, तो उसमें हम तरह तरह के एज पर रिक्वायरमेंट हम उसमें एलिमेंट्स को मिक्स करते हैं। तो ये हम अभी BOILER की बात कर रहे हैं, तो ये सब नॉर्मली हमारे BOILER में यूज़ होता है। तो अगर हम बात करें आगे बढ़ें तो अपने टाइप्स ऑफ मटेरियल कितने प्रकार के होते हैं अपने BOILER में यूज़ होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, पहला carbon steel और दूसरा alloy steel, हम वेल नोन है हमारे लिए। carbon steel की बात करें तो carbon steel is an alloy of iron with varying quantity of other element like phosphorus, sulphur, silicon and manganese. यानी कि आयरन का जो अलाइंग अलाइंग होगा, मतलब उसमें जो मिक्स किया जाता है वो कार्बन के साथ साथ फास्फोरस, सिलिकॉन, मैग्नीज और सल्फर, इन चार एलिमेंट का मिक्सिंग की जाती है तो हमारा carbon steel फॉर्म होता है। इनकी एक पर्टिकुलर परसेंटेज होती है। हम ये आईबीआर को फॉलो कर रहे हैं, हम इंडिया में BOILER BOILER की बात कर रहे हैं, तो हम आईबीआर के अगेंस्ट नहीं जाएंगे। तो यहाँ पे जो भी डिस्कशन होगा वो एज पर आईबीआर ही होगा। तो ये construction of maximum limit of this as per IBR. तो इनकी लिमिट्स कितनी हैं? अगर हम नॉर्मल बात करें लो carbon steel की, तो लो carbon steel हमारा पॉइंट टू फाइव परसेंट से कम जो होता है उसको low low carbon steel steel बोलते हैं। मीडियम carbon steel जो होता है वो उसमें कार्बन के परसेंटेज पॉइंट टू फाइव से पॉइंट फाइव परसेंट होता है, और हाई carbon steel में जो है कार्बन होता है वो पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा होता है। तो एज़ पर आईबीआर की अगर हम बात करें तो हमारे पास तीन तरह के होते हैं, तीन स्पेसिफिकेशन है कि हमारे कितने कितने कार्बन के हिसाब से कितना कितना वो होगा। तो हमारा एक लो carbon steel और एक मीडियम carbon steel, ये दो तरह के होते हैं क्योंकि हमारा पॉइंट फाइव से दोनों कम है वैल्यू। तो तीन स्पेसिफिकेशन दिया है कि अगर तीन स्पेसिफिकेशन में हमको जो मैन्युफैक्चरर है वो कौन सा है यूज़ करता है, तो हमारे पास ये तीन होते हैं कि हाँ आईबीआर ने तीन स्पेसिफिकेशन दिए हैं कि आपको जो यूज़ करना है इन तीनों को, इन तीन पर्टिकुलर जो कॉम्बिनेशन है उन्हीं में यूज़ करना है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं फर्स्ट की बात करें तो point two five percent carbon रहेगा, मैक्सिमम की बात हो रही है, तो उसके साथ silicon point one, manganese point two seven to point nine three और फास्फोरस और sulphur point zero three five, point zero three five percent रहेंगे, ठीक है। इनकी क्या क्वालिटी से आगे पढ़ेंगे इनके बारे में। सेम अगर हमारा अगर सेकंड यूज़ कर रहे हैं पॉइंट थ्री फाइव वाला, तो उसमें सिलिकॉन सेम रहेगा, चेंज केवल होता है मैंगनीज में पॉइंट टू नाइन से वन पॉइंट जीरो सिक्स हो जाएगा, और सेम वही पॉइंट थ्री फाइव में तो सेम ही रहता है। तो मतलब अगर इन तीनों में से कार्बन मेन हमारा कार्बन है, अगर हमारा कार्बन वेरी हो रहा है तो उसके साथ साथ हमको ये वेरी भी नीचे वाले भी वेरी हो जाएंगे, ठीक है। और अगर किसी किसी कंडीशन में क्या होता है कि हम कार्बन और भी कम करना चाहते हैं तो जिसकी मैक्सिमम वैल्यू है यानी कि पॉइंट टू फाइव है, अगर हम उसमें एज पर आईबीआर की बात कर रहे हैं कि अगर हम उसमें पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट कम करते हैं तो उस हिसाब से हमको उस कंडीशन में हमको मैंगनीज को पॉइंट ज़ीरो सिक्स परसेंट तक बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। Each of point zero one percent अगर हम उसमें से रिड्यूस करते हैं कार्बन तो हमको उसके कंपेरिजन में point zero six percent of manganese बढ़ाना पड़ेगा, लेकिन मैंगनीज की भी मैक्सिमम लिमिट है वो one point three five percent है। तो ये आ, मतलब आ, हम और डिटेल में नहीं जाएंगे, हमें जितना जानना है वही हम जानेंगे as per B O B O preparation के हिसाब से, लेकिन बस ये चूँकि पॉइंट आया तो हमने इसको बता दिया, ठीक है।
आगे हम देखते हैं कि हाँ इसमें आ, क्या बेनिफिट्स होते हैं। अगर हम कार्बन की बात करें तो कार्बन की वजह से हमारा टेंसाइल स्ट्रेंथ, यानी कि वो स्ट्रेंथ जिसमें हम किसी मटेरियल को हम खींच करके उसका इलोंगेशन करते हैं, तो टेंसाइल स्ट्रेंथ जो फेलियर से पहले जो हमारा स्ट्रेंथ डेवलप होता है, तो हम स्ट्रेंथ के बारे में पढ़ चुके हैं, तो उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ और हार्डनेस वो बढ़ता है अगर हम आ, कार्बन को मिक्स करते हैं मटेरियल के अंदर, आयरन के अंदर। लेकिन घटता क्या है, डक्टिबिल डक्टिलिटी एंड वेल्डेबिलिटी। डक्टिलिटी और वेल्डेबिलिटी यानी कि वो आ, कास्ट आयरन की तरफ बढ़ते जाता है। और अगर हम हमारा कास्ट आयरन बनता है तो हमको पता है कि हाँ कास्ट आयरन में वेल्ड करना कितना मुश्किल होता है एज़ कंपेयर टू उसके पहले हम डक्टाइल मटेरियल की बात करें तो। तो ये क्या है, सेम वही अगर हम नेक्स्ट बात करें मैग्नीज का, तो ये क्या करता है कि रेजिस्टेंस ऑफ क्रैकिंग, यानी कि क्रैकिंग को से रेजिस्टेंट करता है, इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ और हार्डनेस को बढ़ाता है और वेल्डेबिलिटी डिक्रीज होती है इसमें भी अगर हम मैग्नीज को ज़्यादा यूज़ करते हैं तो। तो इनकी लिमिटेशन, इनकी लिमिटेशंस हैं। सल्फर की बात करें तो form sulph iron sulphide make steel porous and prone for cracking cracking ये क्रैकिंग से प्रिवेंट करता है। इसका, इसकी ये डिक्रीज क्या करता है, अगर सल्फर ज़्यादा यूज़ करते हैं तो टफनेस, ट्रांसवर्स डक्टिलिटी, ये सब चीज़ों को ये आ, मतलब रिड्यूस करता है। ट्रांसवर्स डक्टिलिटी अलग चीज़ है, वो नॉर्मली हम डायगोनल डक्टिलिटी को मेजर करते हैं, इलोंगेशन करते हैं, तो वो अलग फिनोमिना है, बस हम याद करने के लिए बात कर रहे हैं यहाँ पर। सिलिकॉन का हम बात करते हैं तो प्रिंसिपल डी ऑक्सीडाइजर होता है, तो ये क्या करता है, सिलिकॉन इंक्रीज ग्रेन साइज, बहुत ही इंपॉर्टेंट मटेरियल है ये अपने लिए। डीप हार्डनिंग प्रॉपर्टीज़ को ये डेवलप करता है और मैग्नेटिक परमेबिलिटी परमेबिलिटी को भी डेवलप करता है। कॉपर ज़रूरी नहीं है एज पर अपने I B R carbon steel में कॉपर ज़रूरत नहीं है, लेकिन कहीं कहीं कुछ कुछ BOILER जो हैं BOILER मैन्युफैक्चर वो यूज़ करते हैं, वो केवल करोजन प्रिवेंट करने के लिए। लेकिन ये हमारे लिए मतलब अगर हम carbon steel as per I B R की बात करें तो कॉपर कंपलसरी नहीं है, ठीक है। तो ये क्या करता है, एटमॉस्फेरिक करोजन से प्रिवेंट करता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे alloy steel के बारे में। तो adding of one or more element in iron such as nickel, chromium, vanadium, titanium, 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 cobalt and tungsten from alloy. तो अगर हम जो carbon steel है उसके अलावा हम कुछ और एलिमेंट्स को ऐड करते हैं मटेरियल की प्रॉपर्टीज़ को डेवलप करने के लिए, तो हम उसको alloy steel बोलते हैं। एलॉय वो भी है, बट ये alloy steel हमारे इसमें क्या होता है, ज़्यादा मटेरियल को उसकी प्रॉपर्टीज़ को डेवलप करते हैं, रेजिस्टेंस को डेवलप करते हैं, तो वो क्या है कि वो उसको जो बोलते हैं carbon steel को हम वो कार्बन और आयरन का एलॉय बोलते हैं। लेकिन ये रियल में alloy steel है क्योंकि इसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा एलिमेंट्स को ऐड करते हैं। तो improve greater toughness, strength, resistance to wear and corrosion, यानी कि हमारा घिसने से या फिर एब्रेशन से, ये सब चीज़ से इसको आ, इसके इसके अगेंस्ट में वो स्ट्रेंथ को डेवलप करता है।
Superior to carbon steel no doubt. Retain greater strength and impact to resistant at higher temperature. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हमको हायर टेम्परेचर में ये जो सारी क्वालिटीज़ है, क्योंकि क्या होता है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो उसके साथ साथ हमारे मटेरियल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं फिर डिक्रीज होने लगती हैं, तो कोई भी रेजिस्टेंस फिर वो डिक्रीज करता है। तो उन टेम्परेचर के साथ, हायर टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस को होल्ड करना, ये क्या करता है, alloy steel में होती हैं, ये खासियतें होती हैं। तो more resistance to corrosion, process high temperature oxidation, creep resistance and stability. तो ये क्या करता है, ये क्वालिटीज़ हैं नो डाउट, इसके बारे में पहले से पढ़ चुके हैं। Use super heated tubes and header of steam pipe, reheaters में भी यूज़ करते हैं, ठीक है। कौन कौन से अदर एलिमेंट यूज़ करते हैं, बाकी हमने पढ़ लिया कि हाँ का, कार्बन के बारे में पढ़ा हमने, सल्फर के बारे में पढ़ा, फॉस्फोरस के बारे में पढ़ा, सिलिकॉन के बारे में पढ़ा, मैंगनीज के बारे में पढ़ा। इसके अलावा क्या है, तो अगर हम बात करते हैं क्रोमियम की, तो improve extreme hardness and resistance to wear without making it brittle, ठीक है ना। तो ये एक्सट्रीम हार्डनेस डेवलप करता है क्रोमियम। क्रोमियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे कि हाँ जैसे जैसे हमारा टेम्परेचर रेंज अगर हमारा बढ़ता है ना, कि जैसे आ, जो 550 डिग्री सेंटीग्रेड, 540 डिग्री सेंटीग्रेड है मेटल टेम्परेचर तक वो डिज़ाइन है, लेकिन अगर वो 600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक ले जाते हैं तो उसमें क्या होता है, क्रोमियम की मात्रा बढ़ जाती है। तो बहुत ही मतलब मेन इंग्रेडिएंट कर सकते हैं आप alloy steel का। Form inert passive film of on the surface, over the surface. एक और ये है कि हाँ ये कोरोजन से प्रिवेंट करता है कि एक जैसे पैसिव पैसिवेशन हम जैसे एक वर्ड सुने हैं, वो पैसिवेशन अलग है, वो ट्यूब्स के अंदर, वाटर BOILER tube के अंदर डेवलप होता है। ये क्या है, ओवर सरफेस के ऊपर एक passive inert passive layer develop करता है जो कि क्रोमियम की वजह से कोरोजन को प्रिवेंट करता है। Nickel increase the ductility of steel and allow it to maintain it strength, ductility maintain करता है। और मैंगनीज की बात करें, reduce effect of carbon to get same tensile but improve ductility. तो हमको जब पता है कि अगर हमने कार्बन ज़्यादा यूज़ किया है या फिर कार्बन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ब्रिटलनेस यूज़ होने लगता है, ब्रिटलनेस डेवलप होता है, तो उससे ब्रिटलनेस को कम करता है मैंगनीज, यानी कि डक्टिलिटी को होल्ड कर रखता है। अगर हमने कार्बन ज़्यादा यूज़ किया हुआ है तो मैंगनीज यूज़ करने से उसकी जो ब्रिटलनेस ब्रिटल प्रॉपर्टी है वो कम होती है और वो डक्टाइल ही रहता है, ठीक है। तो मतलब एकदम प्रॉपर्टी सेम नहीं आएगी बट उस चीज़ को होल्ड करके रखता है वो। Increase the hardness and toughness. Vanadium promote fine grain structure when heated above critical temperature. ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्रिटिकल टेम्परेचर हमारा जो हमारा आता है आयरन कार्बन डायग्राम हम पढ़ेंगे क्रिटिकल टेम्परेचर के बारे में, तो उसमें बताता है कि हाँ वेनेडियम हमारा वहाँ पर हमारा बहुत काम का होता है।
Also improve hardness and toughness. Molybdenum reduce enlargement of grain, result strong grain ex मतलब हाई टेम्परेचर में भी वो ग्रेन क्या होता है, फैलता नहीं है, उनके बीच में मॉलिकुलर डिस्टेंस नहीं बढ़ता है, तो क्या होता है उसकी स्ट्रेंथ मेंटेन रहती है। Greatest hardening effect than any other of element except carbon. Hardness effect, hardening effect develop करता है, लेकिन इससे ज़्यादा कार्बन करता है। तो ये कार्बन के बाद सेकेंड हार्डनिंग इफेक्ट डेवलप करने वाला एलिमेंट है। Tungsten hardness and heat resistance, ठीक है। तो इनमें हम बात करेंगे कि हाँ इनमें जो मटेरियल्स यूज़ होते हैं, कौन-कौन से मटेरियल यूज़ होते हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो मटेरियल डिटेल के बारे में पहले हम स्टार्ट करते हैं alloy steel में। S A two one zero G R A one यानी कि carbon steel की बात करें तो पहले ट्यूब के बारे में हम इसमें दोनों को ऐड किया है हमने। स्टार्टिंग के देखिए ये दोनों ट्यूब हैं और ये फिर पाइप हैं, तो इनको साथ में लेके चलेंगे। और बहुत ज़्यादा नहीं मैंने ये किया है, एक ये चार्ट है और नेक्स्ट आपको एक और पेज मिलेगा आपको, तो ताकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो, ठीक है। तो हम उसको लेके चलते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं अपना carbon steel से। S A two one zero G R A one यानी carbon steel की बात करते हैं तो इसमें कार्बन की जो मैक्सिमम परसेंटेज होती है पॉइंट टू सेवन है, और इसमें manganese point nine three maximum, silicon point one, phosphorus point zero four eight और सल्फर पॉइंट ज़ीरो फाइव एट। तो ये आ, आपको मोस्टली जो है ना स्टार्टिंग के दो, यानी कि हाँ हमारा जैसे कि S A two one zero G R C, ये भी carbon steel ही है। तो इसमें लेकिन हमारा जो बताया था ना कि हाँ आई बी आर में मैक्सिमम जो कार्बन लिमिट है पॉइंट थ्री फाइव वाला, तो उसके हिसाब से है। तो इसमें हमारा ये जो आ, सल्फर और वो है, आ, मतलब फास्फोरस की बात करें, ये मैक्सिमम लिमिट इनकी दी जाती है, तो ये कॉमन है, इवन सिलिकॉन भी कॉमन है। तो हमारा जो वेरी कर रहा है वो क्या है, कार्बन के साथ साथ हमारा मैंगनीज वो वेरी कर रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं हमारा। तो उसके बाद अगर हम बात करें ट्यूब की बात करें तो ऐसे one zero six G R B ये पाइप है, ये भी carbon steel का ही पाइप है, और ऐसे one zero six G R C pipe है। तो ये हमारे हेडर में काम आता है। ये जो हमारा है ये स्टार्टिंग के दोनों, ये हमारे इकोनोमाइज़र हो गए हमारा, और एल टी सुपर हीटर बोल सकते हैं हमारा, कहीं कहीं एल टी सुपर हीटर में भी यूज़ करते हैं, वाटर वॉल्स हैं वहाँ पे यूज़ होता है carbon steel, और उनके हेडर्स में ये हमारे ये पाइप वाले ऐसे one zero six G R B और one one zero six G R C pipe जो हैं वो हमारे इनके हेडर्स में यूज़ होते हैं। इनके परसेंटेज दिए हुए हैं। ड्रम की बात करें तो S A five one six G R seventy होता है, उसमें भी लिमिटेशन, तीन लिमिटे-, लिमिटेशन है। आ, उसमें मेन है कार्बन और मैग्नीज ही होता है। अगर हमारा थिकनेस जो है सीट का thickness point two five sorry twenty five M M से कम है तो उस कंडीशन में हमारा कार्बन जो होगा पॉइंट थर्ट थ्री वन होगा, और अगर point sorry fifty M M से कम है तो point three three two five होगा, और अगर फिफ्टी एम एम से ज़्यादा है तो उस कंडीशन में हमारा point three five percent carbon use होगा, और उसके साथ मैग्नीज जो है वो पॉइंट नाइन परसेंट यूज़ होगा। ये हमारा ड्रम का यूज़ होता है, ठीक है।
नेक्स्ट बात करते हैं alloy steel की बात करते हैं। तो सबसे जो फेमस होता है नॉर्मली हमारे हर जगह हर प्लांट में मिल जाता है। ऐसे two one three T eleven की बात करते हैं, नॉर्मली में टी इलेवन या टी ट्वेंटी टू भी बात करते हैं, हम बोलते हैं इसको शॉर्ट में। तो इनके carbon point one one five point one five होते हैं, कार्बन कम हुआ यानी कि हमारा मटेरियल डक्टाइल ज़्यादा होगा as compare to carbon steel से, तो उसकी डक्टिलिटी ज़्यादा होगी as compare to carbon steel. Manganese point three point six percent, जैसा कि हम बताए थे कि हाँ अगर हमारा कार्बन ज़्यादा कम करते तो हमको मैंगनीज बढ़ाना पड़ता है, तो कंपेरिजन हमारा मैंगनीज इसमें जो एलॉय में होता है हमारा पॉइंट थ्री से पॉइंट सिक्स परसेंट बढ़ा है। सिलिकॉन पॉइंट फाइव से one percent, T twenty two में सिलिकॉन की लिमिट है पॉइंट फाइव ही रहता है मैक्सिमम। तो ये इनका है, फॉस्फोरस और सल्फर जो है ये इनकी लिमिट लगभग सेम रहती है। तो ये नॉर्मली ये पूछा जाता है, इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है। टी इलेवन की बात करें, टी इलेवन और टी ट्वेंटी टू की बात करें, और ये जैसे इसके करस्पॉन्डिंग जो पाइप हैं पी इलेवन और पी ट्वेंटी टू का, तो इन दोनों का स्पेसिफिकेशन आप देखेंगे तो काफ़ी हद तक मैचिंग रहता है, टी इलेवन और पी इलेवन का, और सेम टी ट्वेंटी टू और पी ट्वेंटी टू का। तो इनके जो पाइप और ट्यूब के स्पेसिफिकेशन है काफ़ी हद तक मैच करते हैं, मतलब बहुत ही कम डिफरेंस आते हैं इन दोनों में। और उसके बाद जब से हाई टेम्परेचर, इनका टेम्परेचर रेंज की अगर बात करें तो जो हमारे टी इलेवन और टी इलेवन की बात करें तो उनका जो टेम्परेचर होता है वो लगभग साढ़े चार सौ से पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक डिज़ाइन होता है मेटल टेम्परेचर, टी इलेवन की बात करें। और इसकी बात करें टी ट्वेंटी टू की बात करें तो ये लगभग पाँच सौ चालीस से लेकर के पाँच सौ साठ तक टेम्परेचर तक ये हम इसको यूज़ करते हैं। लेकिन अगर उससे हमको छः सौ डिग्री सेंटीग्रेड यूज़ करना है तो हम वहाँ पर टी नाइन्टी वन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो उसके साथ जो हेडर पाइप यूज़ करेंगे वो वो भी T ninety one S A two one three T ninety one, sorry ये, ये गलत हो गया, S A three three five P ninety one है ये, ठीक है, ये गलत हो गया, S A three three five P ninety one, ठीक है। तो ये जो पाइप यूज़ होता है इसके करस्पॉन्डिंग में टी नाइन्टी वन के करस्पॉन्डिंग में ये S A three three five P ninety one use होता है। तो इनके कॉम्बिनेशन में लगभग आपको सेम मिलेंगे, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। लेकिन इसमें क्या होता है कि हाँ इसमें क्रोमियम जैसा बताया था कि हाँ टेम्परेचर रेजिस्टेंस के बारे में डिस्कस किया था कि हाँ इसका जो क्रोमियम क्या है कि हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस डेवलप करता है। तो आप देख पाएंगे कि जहाँ जहाँ हमारा टेम्परेचर रेजिस्टेंस वेरी हुआ है वहाँ क्रोमियम की मात्रा बढ़ी है। पहले जो क्रोमियम की मात्रा थी वो उतना नहीं था, कम था, लेकिन जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ा है उसके करस्पॉन्डिंग में हमारा क्रोमियम की मात्रा बढ़ती गई है। अगर हम एक डायग्राम की बात करें तो नॉर्मली आता है आपके पेपर में आता ही, रिटर्न में आता ही है, तो अगर हमको डायग्राम याद है, तो अगर हमको मटेरियल स्पेसिफिकेशन नहीं याद है तो आप वहाँ पर बना सकते हैं। जैसा कि मैंने एक डायग्राम बना के सिंपल दिया है कि हाँ ये वाटर वॉल्स है, आ, ये वाटर वॉल्स है, ये घुसने का हमारा हुआ, ये अपना सेकेंड पास हो गया। तो उस कंडीशन में क्या है, और ये हमारे ड्रम हो गया जो S A five one six G R seventy drum, platen super heater C R H जो हमारा कोल्ड हीटर हुआ, हॉट हीटर हुआ, फाइनल सुपर हीटर। तो ये इनके जो मटेरियल एम ओ सी है, इनका जो है हम बात करेंगे स्टार्टिंग के अपना हॉट हीटर और फाइनल सुपर हीटर का, तो S A two one three T twenty two और टी नाइन्टी वन होता है, ठीक है। और अगर हम कोल्ड रीहीटर की बात करें तो कोल्ड रीहीटर और आ, अपना प्लेटन सुपर हीटर, इनके जो है T eleven T twenty two यानी कि S A two one three T eleven और टी ट्वेंटी टू यूज़ होता है। एल टी सुपर हीटर की बात करें तो S A two one three T eleven होता है, ठीक है। बाकी कहीं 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 कुछ कुछ प्लांट में एल टी सुपर हीटर भी हमारा carbon steel का यूज़ होता है। लास्ट हम इवन हमारे प्लांट में भी था, लेकिन बाद में उसको रिप्लेस कर दिया गया इरोजन के साथ। तो कहीं कहीं यूज़ होता है, लेकिन मैक्सिमम जगह टी इलेवन को यूज़ करते हैं सुपर हीटर्स के हर पोर्शन में। तो टी इलेवन से मतलब carbon steel से above T eleven T twenty two तो नहीं, लेकिन एल टी सुपर में टी ट्वेंटी टू तो यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन टी इलेवन को यूज़ करते हैं। तो ये सब चीज़ हमारे एक, एक अगर आप बात करें रफ डायग्राम, तो रफ डायग्राम आपका है जहाँ आप, आप ईजिली बना करके आप स्कोर कर सकते हैं। तो ये अपना ओवरव्यू हुआ मटेरियल का। तो आशा करता हूँ आपको बहुत अच्छा समझ में आया होगा और प्लीज़ ज़रूर कमेंट करें। आ, कमेंट मुझे काफ़ी हेल्प करता है, आगे मोटिवेट करता है, तो प्लीज़ पे कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको कुछ कन्फ्यूज़न है या फिर ऐसा लगता है कि हाँ कुछ और इसमें ऐड करना चाहिए तो ज़रूर बताइए, उसको हम फिर इसको एक और वीडियो बनाएंगे। तब तक के लिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और पढ़ते रहिए। All the best, bye bye.